Hello students, welcome to my channel Biologybymsk. में हम बात करने वाले हैं Fertilization एंड Implantation की। लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी मेंस्ट्रुअल साइकिल की। मेंस्ट्रुअल साइकिल को हमने अच्छी तरीके से डिस्क्राइब किया था कि उसमें क्या होता है, किस तरीके से सेकेंडरी oocyte रिलीज होता है। अब ओव्यूलेशन में सेकेंडरी oocyte रिलीज हुआ था, लेकिन वहाँ पर एक बात जाननी बहुत ज़रूरी है कि जब Fertilization होता है तो Fertilization के बाद जो नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल्स हैं वो सारी की सारी स्टॉप हो जाती हैं। तो आज हम डिस्कस करते हैं Fertilization के बारे में। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि Fertilization होता क्या है। Fertilization, अगर जो आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो Fertilization को हम बोल सकते हैं the fusion of the fusion of male gamete यानी कि स्पर्म विद फीमेल गैमेट यानी कि ओवा। तो जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज होंगे तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं Fertilization. और ये Human के अंदर हम बात कर रहे हैं, किसके अंदर बात कर रहे हैं? Human के अंदर। तो ये Human के अंदर Fertilization किस जगह पर होता है? तो Human में Fertilization जो है वो एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन में होता है। कहाँ होता है? Ampullary isthmic junction. तो उसको डिस्क्राइब करने के लिए मुझे एक छोटा सा डायग्राम बनाना पड़ेगा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। तो आप लोग ज़रा ध्यान दें इधर, कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर, और ये बाहर की लेयर। ओके, तो हम देख सकते हैं ये यूट्रस की वॉल बनाई हुई है। मैंने पूरा डायग्राम नहीं बनाया, पूरा डायग्राम पिछली वीडियोस में मैंने जब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को पढ़ाया था वहाँ पर बनाया हुआ, आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से। बस हम इसी को कंप्लीट कर लेते हैं।
ये है यहाँ पर ओवरी और ये यहाँ पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस और ये लिगामेंट के थ्रू यूट्रस से अटैच होती है। यहाँ पर भी ऐसे ही होगा, तो मैं उस साइड को ड्रॉ नहीं करूँगा, बस आप यहाँ पे ध्यान दें। देखिए ये Human फीमेल का फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। इसके अंदर इसको हम बोलते हैं ओवरी। क्या बोलते हैं? ओवरी। और ये जो आप देख रहे हैं ये ट्यूब, इसको हम बोलते हैं Fallopiantube. क्या बोलते हैं? Fallopiantube. और Fallopiantube के तीन पार्ट होते हैं। यहाँ पर होता है इस्थमस, इस्थमस, एम्पुला और इनफंडिबुलम, इनफंडिबुलम। और ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस कहलाती हैं फिम्ब्राई। क्या कहलाती हैं? फिम्ब्राई। ओके। और ये जो पार्ट है ये कहलाता है, ये है यूट्रस और ये यूट्रस कैविटी, यूट्रस। एक्चुअली मैं ये डायग्राम क्यों बनाया, क्योंकि हमें अब पोजीशन के साथ साथ पढ़ना है कि कहाँ पर Fertilization हो रहा है और कैसे हो रहा है। तो देखना ज़रा, ये ओवरी है। तो लास्ट क्लास में हमने बात की थी ओजेनेसिस में किस तरीके से ओवरी के अंदर प्राइमोर्डियल फॉलिकल डेवलप होता है, primary oocyte, secondary oocyte, tertiary oocyte, ठीक है, tertiary oocyte and then Graafian follicle बनाता है। और ग्राफियन फॉलिकल बनने के बाद यहाँ से क्या होता है, ओवा एग जो है वो रिलीज होता है। अब ओवा और एग ना बोल करके हम बोलते हैं यहाँ पे सेकेंडरी ऊसाइट रिलीज होता है। रियल में at the time of ovulation secondary oocyte release होता है, ओवा रिलीज नहीं होता है, क्योंकि इस स्टेज तक सिर्फ और सिर्फ मियोसिस वन कंप्लीट होता है। क्या कंप्लीट होता है? मियोसिस वन। अभी मियोसिस टू कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन जैसे ये बाहर निकलता है, ये जो सेकेंडरी ऊसाइट बाहर निकलता है, ये मेटाफेज टू में अरेस्ट है। किसमें? मेटाफेज टू में अरेस्ट है। अब ये मेटाफेज टू में अरेस्ट क्यों है, ये आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है? क्योंकि आगे बढ़ने के लिए इसके पास क्या होना चाहिए? सेंट्रियोल होने चाहिए। जब सेंट्रियोल होगा तो स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन होगी, मेटाफेज प्लेट बनेगी एंड then Division होगा, एनाफेज आएगा एंड टीलोफेज आएगा। लेकिन यहाँ पर सेंट्रियोल ना होने की वजह से ये क्या होता है, अरेस्ट होता है। इसलिए ओव्यूलेशन के टाइम पर सेकेंडरी ऊसाइट जो है वो रिलीज हो जाता है। तो ओव्यूलेशन हुआ और ये सेकेंडरी ऊसाइट रिलीज हो गया। अभी जो सेकेंडरी ऊसाइट रिलीज हुआ है ये अपने साथ में, ये अपने साथ में सेल्स ऑफ ग्रेन्युलोसा को भी लेकर के जाता है, कुछ सेल्स ऑफ ग्रेन्युलोसा को भी लेकर के जाता है। और यहाँ पर कवरिंग भी आ चुकी होती है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं Zonapellucida. तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर, इसको अगर जो हम थोड़ा जूम करके देखें कि कैसा दिखता है ये स्ट्रक्चर, तो मैं इसको यहाँ पर बना देता हूँ छोटा सा, ठीक है, ज़रा ध्यान देंगे, जो हमारी एनसीईआरटी में भी बनाया हुआ है। ओके, और साइड में कुछ सेल्स बना देते हैं जो ये लेकर के आता है, कुछ इस तरीके से। तो ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर यहाँ पर प्रेजेंट होता है। और ये जो ब्लू कलर से सेल्स बनाए हुए हैं इनको हम बोलते हैं सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा। अब कोरोना आजकल टर्म बहुत ज़्यादा चल रहा है कोरोना, तो ये सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा होते हैं। कौन से सेल्स होते हैं? सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा। और इसके अंदर ये जो रेड कलर से लेयर बनाई हुई है इसको हम बोलते हैं Zonapellucida. क्या बोलते हैं? Zonapellucida, जो कि प्रोटेक्टिव लेयर होती है, जो सेकेंडरी ऊसाइट को प्रोटेक्ट किए हुए है। और ये हमारा एक्चुअली में क्या है? सेकेंडरी ऊसाइट, सेकेंडरी ऊसाइट है। अब सेकेंडरी ऊसाइट एक्चुअली में एग कब बनेगा? जब इसके पास क्या आएगा? सेंट्रियोल आएगा। क्या आएगा? सेंट्रियोल। तो अब सेंट्रियोल कब आता है देखना, जैसे ही ओव्यूलेशन हुआ तो ये सेकेंडरी ऊसाइट रिलीज हुआ। अब सेकेंडरी ऊसाइट रिलीज होने के 24 आवर तक अगर जो स्पर्म आ गया तो ठीक है, उसके बाद कोई Fertilization नहीं होता है। तो ये 24 आवर तक ही क्या रहता है, लिविंग होता है। और इसकी जो, आ, एक्टिविटीज़ होती हैं, जो ज़्यादा फास्ट हो सकता है, ये बहुत अच्छे से ग्रो कर सकता है, वो 24 आवर तक ही पॉसिबल होता है। उसके बाद क्या होती है, इसकी एक्टिविटी सारी की सारी डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो जाती है। तो ये प्रोसेस होता है यहाँ पर। अब ये चलो हो गया, लेकिन ये जो वेजिना है वेजिना के थ्रू क्या होता है, अगर जो कोई इंटरकोर्स करे तो इंटरकोर्स करने के दौरान वो क्या करता है, इंसेमिनेट करता है। क्या करता है, इंसेमिनेट करेगा यहाँ पर, और Insemination के टाइम पर वो स्पर्म रिलीज करता है। क्या रिलीज करता है, स्पर्म रिलीज करता है। और जब Insemination होगा, Insemination का मतलब था इजैकुलेशन ऑफ स्पर्म, और अगर जो एक सिंगल इजैकुलेशन हुआ है तो उसमें अराउंड 250 टू 300 मिलियंस ऑफ स्पर्म रिलीज होते हैं। आप समझ सकते हैं दो सौ, ढाई सौ से 300 मिलियन स्पर्म जो है वो रिलीज़ होते हैं। तो यानी कि बहुत सारे स्पर्म रिलीज़ हुए हैं यहाँ पर। क्यों रिलीज़ हुए हैं? क्योंकि एक सिंगल इजैकुलेशन में काफ़ी सारे स्पर्म बनते हैं। अब एक्चुअली में क्या होता है, यहाँ पर इन सारे स्पर्म की एक टाइप से हम बोल सकते हैं कि, अ, रेस स्टार्ट होती है, कौन पहले पहुँचेगा। क्यों? क्योंकि स्पर्म को पहुँचना है इस सेकेंडरी ऊसाइट के पास। कहाँ पहुँचना है? सेकेंडरी ऊसाइट के पास। उसमें मियोसिस 2 कंप्लीट करवाएगा एंड then fertilization करेगा। तो अब क्या होता क्या है, इसी तरीके से ये आगे बढ़ रहे हैं। तो बढ़ते तो बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक दो मैं यहाँ पे बना कम रहा हूँ, बट आप ध्यान रखें बहुत सारे स्पर्म जो हैं वो आगे की ओर बढ़ते हैं, बहुत सारे स्पर्म, ठीक है, बहुत सारे स्पर्म आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब ये बढ़ते बढ़ते आगे आ गया। अब इधर से देखो, इधर से तो स्पर्म आ रहे हैं, इनकी स्पीड बहुत स्लो होती है। अब ये जो, अ, सेकेंडरी ऊसाइट जो था, जो रिलीज हुआ है सेकेंडरी ऊसाइट, ये थोड़ा आगे पहुंचता है। ये कहाँ पहुंचता है? इस वाले रीजन में आता है। मैं इसको मार्क कर देता हूँ, अ, ब्लू कलर से, इस रीजन में आ जाता है। अब ये रीज़न कौन सा, देखो इस्तमस एक नैरो पार्ट होता है Fallopiantube का, फिर एम्पुला एक वाइड ब्रॉड पार्ट होता है। तो इन दोनों के बीच का जो रीज़न है, एम्पुला और इस्थमस के बीच का रीज़न, इस रीज़न को हम बोलते हैं, इस रीज़न को हम क्या बोलते हैं, इस रीज़न को हम बोलते हैं एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन। क्या बोलते हैं इसको? एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन। अब ये जो एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन है, रियल में यही वो पार्ट होता है Fallopiantube का जहाँ पर इस सेकेंडरी ऊसाइट का बोल सकते हैं ओवा का, क्योंकि अभी ये ओवा बनेगा जहाँ Fertilization होता है, Fertilization होता है। तो इस जगह में ही क्या होता है, Fertilization होता है।
Fertilization. ओके, तो आपको समझ में आ रहा है कहाँ पर Fertilization होगा? एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन में Fertilization होगा। अब Fertilization के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरी है? सबसे पहले Insemination ज़रूरी है। क्या ज़रूरी है? Insemination. तो Insemination होता क्या है, साथ के साथ इसको नोट करते रहें। अगर जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। ओके, तो बात कर लेते हैं Insemination. Insemination क्या होता है? Releasing of sperm, releasing of sperm into vagina is known as insemination. Release ना बोल करके आप इजैकुलेशन बोल सकते हैं। और एक इजैकुलेशन में, वन इजैकुलेशन के अंदर अगर जो हम बात करें तो 250 टू 300 मिलियन स्पर्म रिलीज होते हैं। अब ये जो मिलियंस ऑफ स्पर्म रिलीज हुए हैं, इनमें से सिर्फ कोई एक ही जाएगा Fertilization करने के लिए, ठीक है। अभी हम उस बात पर भी आते हैं, सिर्फ एक ही क्यों जाएगा, बाकी सारे क्यों नहीं आ पाते, या पहुँचते तो हैं, सिर्फ एक ही क्यों Fertilization करता है। अभी हम धीरे धीरे इन सारी बातों पर आने वाले हैं। अब देखो, यहाँ पर एक टर्म आपको ध्यान रखना होगा, ये जो स्पर्म वेजिना के अंदर आए हैं, काफ़ी सारे स्पर्म मर जाते हैं, क्योंकि वेजिना के अंदर का जो पीएच होता है वो एसिडिक होता है। कैसा होता है? एसिडिक। तो एसिडिक में तो सारे स्पर्म मर सकते हैं, कुछ ही क्यों मरते हैं? कुछ थोड़ा स्लो मूव करते हैं, वहाँ तक पहुँच नहीं पाते हैं, ये रीज़न हो सकता है। और बाकी क्यों नहीं मरते? तो बाकी इसलिए नहीं मरते क्योंकि सिर्फ सिंगल स्पर्म ही नहीं आता, यहाँ पे बहुत सारे स्पर्म आ रहे हैं, स्पर्म के साथ भी कुछ और आता है। तो याद करो, जब इजैकुलेशन होता है तो Semen रिलीज होता है। क्या रिलीज होता है? Semen. और Semen एक्चुअली में क्या होता है? Semen को हम बोलते हैं sperm plus secretion, plus secretion of ducts, accessory ducts. तो एसेसरी डक्ट्स कौन कौन सी होती हैं? Prostate gland, bulbourethral gland and Cowper's gland, ठीक है।
कॉपर्स ग्लैंड को ही बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड कहते हैं, एक और है सेमिनल वेसिकल। तो तीन ग्लैंड होती हैं, एक prostate gland, seminal vesicle, seminal vesicle और इसके बाद कॉपर्स ग्लैंड या फिर बल्बो यूरेथ्रल। ये कॉपर्स ग्लैंड बोल लो या बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड बोल लो, दोनों सेम ही होता है। तो Semen जो रिलीज हुआ था, ठीक है, तो ये स्पर्म अकेला नहीं था, इसके साथ में सिक्रीशन भी था और वो सिक्रीशन हेल्प करता है जो वेजिना के अंदर एसिडिक मीडियम होता है उसको न्यूट्रलाइज करने में, उसको बेसिक बनाने में, ताकि स्पर्म वहाँ पर सर्वाइव कर सके। अब जब वो सर्वाइव करता है तो वो एक्टिवेट होता है। अब देखो स्पर्म का वेजिना के अंदर, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर एक्टिवेट होना और एग की तरफ जाना, सेकेंडरी oocyte की तरफ जाना कहलाता है कैपेसिटेशन। क्या कहलाता है? कैपेसिटेशन। तो टर्म ध्यान रखें, कैपेसिटेशन। तो हम बोल सकते हैं activation of sperm into female reproductive tract. तो एक्टिवेट हो जाता है और कहाँ जाता है वो? सेकेंडरी oocyte की तरफ जाता है। तो ये प्रोसेस चल रहे हैं, किस लिए चल रहे हैं ये प्रोसेस? ये प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ चल रहा है क्योंकि स्पर्म को क्या करना है? फर्टिलाइज करना है। किसको फर्टिलाइज करना है? इस सेकेंडरी oocyte से बनने वाले ओवा को फर्टिलाइज करना है। तो एक्चुअली में होता क्या है, अब जो है कि स्पर्म पास में आ जाता है किसके? सेकेंडरी oocyte के पास में आ जाता है। किसके पास में आता है? सेकेंडरी oocyte के पास में स्पर्म। अब सिर्फ एक ही स्पर्म नहीं आता है, बहुत सारे स्पर्म आते हैं। क्या आते हैं? बहुत सारे स्पर्म। ठीक है, अब बहुत सारे स्पर्म एक्चुअली में क्या करते हैं, इसको घेर लेते हैं, चारों तरफ से इसको घेर लेते हैं। कुछ स्पर्म बहुत ज़्यादा पास पहुंच जाते हैं। ये एक्रोसोम इस तरीके से मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये कंडीशन आ जाती है जब स्पर्म इस पेलुसीडा के पास पहुंचता है, ठीक है, या हम बोल सकते हैं सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा के पास पहुंचता है, तो जो स्पर्म का एक्रोसोम है स्पर्म का एक्रोसोम, ध्यान देना, स्पर्म का जो एक्रोसोम है वो एंजाइम्स को कैरी करता है। किसको कैरी करता है? एंजाइम्स को कैरी करता है, और वो एंजाइम ही Fertilization में हेल्प करते हैं, ऐसा मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था। लेकिन अगर जो हम बात करें Fertilization जब होता है तो कुछ रिएक्शंस होती हैं, रिएक्शंस इन्वॉल्व ड्यूरिंग Fertilization, तो वो कौन-कौन सी रिएक्शन होती हैं बात कर लेते हैं। रिएक्शंस इन्वॉल्व्ड इन Fertilization, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Acrosomalreaction की। किसकी? एक्रोसोमल, सबसे पहले होती है Acrosomalreaction, ठीक है। Acrosomalreaction के बाद अगर जो हम बात करें कॉर्टिकल रिएक्शन, ठीक है, कॉर्टिकल रिएक्शन हो गया। इसके बाद क्या होता है? इसके बाद होता है स्पर्म की एंट्री, स्पर्म एंट्री। इसके बाद क्या होगा? स्पर्म की एंट्री होने के बाद जब स्पर्म की एंट्री हो जाएगी तो फिर होगा कैरियोगैमी, कैरियोगैमी। कैरियोगैमी अगर जो हो गया है तो उसके बाद कौन सी रिएक्शन होगी? तो कैरियोगैमी के बाद जो रिएक्शन होती है उसको हम सिंपली बोल सकते हैं कि, आ, फ्यूज़न होने के बाद उसमें Cleavage स्टार्ट होता है। क्या स्टार्ट होता है? Cleavage. तो इस पॉइंट को हम Fertilization के बाद वाला बोल सकते हैं जो होता है, ठीक है। तो फिलहाल तो हम इनकी बात करने वाले हैं। तो I hope ये सारी बातें समझ में आ रही होंगी। तो अब हम बात करते हैं कि Acrosomalreaction कौन सी रिएक्शन होती है। ध्यान देना ज़रा, जो स्पर्म का एक्रोसोम है, ये स्पर्म का एक्रोसोम जब इस, अ, सेकेंडरी oocytes की लेयर से और हम बोल सकते हैं इन सेल्स से जब वो रिएक्ट करता है, पास में आता है, तो ये जो रिएक्शन है उसी को हम क्या बोलते हैं? Acrosomalreaction कहते हैं। एक बार दोबारा से, सेकेंडरी oocyte के जो ऊपर सेल्स हैं कोरोना रेडिएटा, ये सेल्स और एक्रोसोम के बीच में जो रिएक्शन होती हैं जब वो आएगा पेनिट्रेट करने के लिए, उसी को हम क्या बोलते हैं? Acrosomalreaction कहते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, एक्रोसोम के अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं। क्या होते हैं? कुछ एंजाइम्स। तो वो एंजाइम कौन-कौन से होते हैं अभी हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो ये साथ के साथ नोट करते रहें।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे Acrosomalreaction की। Acrosomalreaction, और इसमें क्या हो रहा है, इंट्रैक्शन हो रहा है किसका, स्पर्म के एक्रोसोम का और सेकेंडरी oocyte की लेयर का। एक्चुअली में जो एक्रोसोम होता है, एक्रोसोम कंटेन्स सम केमिकल्स और एंजाइम्स। फर्स्ट एंजाइम hyaluronidase, ठीक है, hyaluronidase enzyme, hyaluronidase enzyme. Second, ये जो सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा हैं, इनको डाइजेस्ट करने के लिए भी इनके पास क्या होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, और उसका नाम है corona penetrating enzyme. Third, Zonapellucida को पेनिट्रेट करने के लिए भी एंजाइम होता है, जिसको हम बोलते हैं जोना लाइसिन, जोना लाइसिन। एक्चुअली में जो हेलुरोनिडेज एंजाइम है ये अंदर की तरफ मूव कर जाता है फॉलिकल्स की तरफ, यानी कि अंदर की तरफ आके ये वर्क करेगा, फॉलिकल पर एक्शन करता है ये, ठीक है। लेकिन अगर जो हम बात करें कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम की, जो कोरोना की जो लेयर है, corona cells of corona radiata, इनको साइड में हटाने का काम इस वाले एंजाइम का होता है, ठीक है। अब ये जो जोना लाइसिन है, ये एंजाइम क्या करेगा, Zonapellucida को पेनिट्रेट करता है। क्या करता है, to penetrate zona pellucida, to penetrate zona pellucida. अब एक्चुअली में जब Zonapellucida को पेनिट्रेट करने के लिए जो जोना लाइसिन एंजाइम आया है, क्या ये सिर्फ कंपलसरी होता है? तो ध्यान देना, इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें चाहिए। पोटेशियम आयन, कैल्शियम आयन, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर और एक पीएच की ज़रूरत होती है। जब तक ये particular temperature, pH, potassium ion, calcium ion नहीं होगा तो Fertilization पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और ध्यान रखना, in absence of calcium ion fertilization uh, doesn't take place. Okay, तो अगर जो कैल्शियम आयन नहीं है तो Fertilization नहीं होगा। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछा जाता है which ion is responsible for fertilization, तो ऑप्शन में आपको मिलेगा, तो ध्यान रखना कैल्शियम आयन आंसर है। और अगर जो कैल्शियम और पोटेशियम दोनों आते हैं तो दोनों होंगे, लेकिन मेजरली कैल्शियम, कैल्शियम है। ओके, अब एक्चुअली में जोना जो लाइसिन है वो क्या करता है, पेनिट्रेट करता है Zonapellucida को। अब अभी मैंने कहा था कि मान लो कि एक स्पर्म ने Zonapellucida को पेनिट्रेट किया तो बाकी सारे क्यों पेनिट्रेट नहीं करते हैं, यहाँ पे पॉलीस्पर्मी क्यों नहीं होता है, तो ध्यान दो ज़रा। जब एक स्पर्म Zonapellucida को पेनिट्रेट करता है, उसके अंदर जाता है, तो Zonapellucida में कुछ केमिकल चेंजेस आते हैं जिसकी वजह से वो अपने आप को हार्ड कर लेता है। क्या कर लेता है, हार्ड कर लेता है। और उस हार्ड होने की वजह से दूसरे स्पर्म उसको उस, उसके अंदर नहीं जा पाते, उसमें पेनिट्रेट नहीं कर पाते हैं। सपोज कीजिए कि एक स्पर्म था, ठीक है, और उसने क्या कर दिया, इसको पेनिट्रेट कर दिया, यानी कि ये Acrosomalreaction हो गई। तो Acrosomalreaction होने पर यानी कि वो पेनिट्रेट कर चुका है। अब जब वो पेनिट्रेट कर देगा, ठीक है, पेनिट्रेट हो गया, पेनिट्रेट होने से Zonapellucida हार्ड हो जाती है, हम बोल सकते हैं ये डीपोलराइज हो जाती है। क्या हो जाती है, depolarize. When the acrosome penetrate, penetrates the zona pellucida, zona pellucida, then it becomes depolarized, depolarize. So no other sperm can penetrate, so no other sperm can penetrate the zona pellucida. So it prevents, so it prevents polyspermy. तो पता चला पॉलीस्पर्मी क्यों नहीं होता है, मतलब कि सिर्फ एक सेकेंडरी oocyte को पेनिट्रेट करने के लिए जैसे ही एक स्पर्म आया तो दूसरे क्यों नहीं आ पाते हैं, क्योंकि जब एक स्पर्म ने पेनिट्रेट किया Zonapellucida को तो उसकी लेयर डीपोलराइज हो जाती है, हार्ड हो जाती है, कुछ चेंजेस आ जाते हैं जिसकी वजह से दूसरे उसमें उसको पेनिट्रेट नहीं कर पाते हैं, और जो, अ, हमारा पॉलीस्पर्मी है वो क्या हो जाता है, प्रिवेंट हो जाता है। तो ये जो रिएक्शन है जो अभी तक हमने पढ़ा, इसी को हम बोलते हैं Acrosomalreaction. इस टर्म को आपके एनसीईआरटी में मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन इन बातों को आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। आगे होती है कॉर्टिकल रिएक्शन। कॉर्टिकल रिएक्शन जब स्पर्म एंट्री करेगा तो वो सारी रिएक्शंस अब क्या होंगी, ठीक है। अब जैसे ही रिएक्शंस हुई, अ, जो स्पर्म था वो अंदर की ओर जा रहा है, ठीक है, तो यानी कि अब क्या आता है, स्पर्म एंट्री। अब जैसे ही स्पर्म एंट्री करता है सेकेंडरी oocyte के अंदर, तो ये जो सेकेंडरी oocyte था वो क्या था, अरेस्ट था। क्या था ये, अरेस्ट था। ये अरेस्ट था मेटाफेज टू में। कहाँ पर अरेस्ट था ये, मेटाफेज टू में। मेटाफेज टू इसका कंप्लीट हुआ ही नहीं था, मियोसिस टू का मेटाफेज टू कंप्लीट नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ था, क्योंकि इसके पास सेंट्रियोल नहीं था। अब जैसे ही स्पर्म की एंट्री होती है तो स्पर्म के नेक रीजन में, स्पर्म के नेक रीजन में ये नेक होता है, यहाँ पर क्या होता है, सेंट्रियोल होता है, जिसका नाम था डिस्टल सेंट्रियोल। क्या नाम होता है, डिस्टल सेंट्रियोल। ध्यान देना ज़रा। अब देखो यहाँ पर अगर जो हम बात करें, ये एग है या सेकेंडरी oocyte है, ये स्पर्म है। अब इन दोनों के कंट्रीब्यूशन से क्या होता है, एक लाइफ स्टार्ट होती है। दोनों का कंट्रीब्यूशन कैसा, अगर जो सेकेंडरी oocyte के अंदर ये सेंट्रियोल नहीं जाएगा तो ये ओवा नहीं बनेगा, और ओवा नहीं बनेगा तो Fertilization नहीं होगा, ठीक है। और ये जो स्पर्म आ रहा है इसके पास सिर्फ क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। क्या है, जेनेटिक मटेरियल। साइटोप्लाज्म बहुत ही कम है, है ही नहीं, बहुत कम है, लेकिन इसको सरवाइव तो करना है, न्यूट्रिशन तो चाहिए। तो पहले तक तो जब इसने एंट्री की तो न्यूट्रिशन देने के लिए कौन था, तो था हम बोल सकते हैं सिक्रीशन ऑफ एसेसरी ग्लैंड्स। जो एसेसरी ग्लैंड्स थी उनका सिक्रीशन रेस्पॉन्सिबल था, जो नरिश कर रहा था। लेकिन आते आते अब बाद में कौन नरिश करेगा, तो उसको नरिश करने के लिए होता है ये जो सेकेंडरी oocyte, जो अब सेंट्रियोल के मिलने पर क्या बनाएगा, ओवा बनाएगा, ठीक है। जैसे ही सेंट्रियोल इसमें गया तो इस सेकेंडरी oocyte जो है वो दो सेल में डिवाइड हो जाएगा और ये अपना मियोसिस टू कंप्लीट करेगा। एक तो बनाएगा एग सेल जिसको हम ओवा कहते हैं या Ootid कहते हैं, और दूसरा बनाएगा second, Secondpolarbody. Secondpolarbody क्यों, तो प्रीवियस लेक्चर को ध्यान रखो। प्रीवियस लेक्चर में फर्स्ट पोलर बॉडी बन गया था जब जो प्राइमरी oocyte था, क्या था, प्राइमरी oocyte बना, तो वहाँ पे क्या हुआ था, डेवलपमेंट के बाद आ, फर्स्ट पोलर बॉडी बन चुका था और यहाँ पर क्या होता है, Secondpolarbody फॉर्म हो जाता है। इसके साथ साथ जो एग बना या ओवा बना, कब बना, जब सेंट्रियोल आ गया इसके अंदर। अब ये क्या करता है, ये जो ओवा बना है ये बड़ा सा होता है, ठीक है, और ओवा की स्ट्रक्चर हमारी एनसीईआरटी में वैसे यही दिखाई गई है, लेकिन होती नहीं है। इसी तरीके से आप मान लो कि यही बनाना है आपको जो आ गया तो। अब ये जो ओवा है, ओवा का साइटोप्लाज्म बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था ये पहले से ही प्रिपरेशन करके चलता है कि अगर जो इसको न्यूट्रिशन लेना हो तो कहाँ से लेगा, तो पहले से अपना लंच बॉक्स तैयार कर लिया इसने कि भैया मुझे ज़रूरत पड़ेगी खाने की, तो ये पहले से अपना साइटोप्लाज्म तैयार रखते हैं, बहुत सारा साइटोप्लाज्म होता है। और जैसे ही स्पर्म एंट्री करता है तो स्पर्म को भी फिर, अ, कहाँ से मिलेगा नरिशमेंट, वो इसके साइटोप्लाज्म से मिलेगा। अब ध्यान देना, देखो कंट्रीब्यूशन हो गया, ओवा इसकी हेल्प करेगा और इसका सेंट्रियोल जब गया तो उसमें Division कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। तो इसके बाद क्या होता है, Fertilization हो जाएगा। अब जैसे ही एंट्री हुई तो क्या हुआ, एंट्री होने के बाद ओवा बना और क्या होगा, Fertilization होगा। Fertilization के बाद क्या होगा, हम बोलेंगे जो स्पर्म का न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस ऑफ स्पर्म, वो क्या हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा, fuses with nucleus of, fuses with nucleus of ova. तो यहाँ पर क्या होगा, कैरियोगैमी। अब देखो न्यूक्लियस का फ्यूजन कैरियोगैमी कहलाता है, और ये जैसे ही ये प्रोसेस होगा तो हम बोलेंगे भैया Fertilization हो गया। और ये जो Fertilization है, ये जो Fertilization है ये कितने टाइम में होगा, तो ध्यान दो जरा, जो हमने साइकिल पढ़ी थी 14 डे पर क्या हुआ था, 14 डे पर ओव्यूलेशन हुआ था, तो 14 डे से 24 आवर के अंदर अंदर क्या हो जाना चाहिए, इसका Fertilization हो जाना चाहिए। उसके बाद क्या हो जाता है, इसकी एक्टिविटी बहुत कम हो जाती है। हालांकि चांसेस 48 आवर तक भी होते हैं, लेकिन अच्छा कब माना जाता है, बिल्कुल 24 आवर में माना जाता है। तो जैसे ही Fertilization हुआ, वो Fertilization इस जगह पर हुआ जिसका नाम था एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन। तो मैं अब इसको यहाँ बना देता हूँ, अ, Fertilization करते हुए, ठीक है। ये Fertilization हो गया यहाँ पर, और जैसे ही Fertilization होगा तो पॉलीस्पर्मी जो है ना वो प्रिवेंट हो जाएगी। अब आपको रीज़न एग्जैक्ट पता चल चुका है कि क्यों पॉलीस्पर्मी नहीं होती है और सिंगल ही स्पर्म क्यों उसको फर्टिलाइज कर पाता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अब हम। Fertilization हो गया 24 आवर्स के अंदर अंदर। अब अब मैं इसको रफ कर देता हूँ, ज़रूरत नहीं है इसकी अभी। अब एक्चुअली में क्या होता है, अब यहाँ पर 24 आवर में अब ये क्या बन जाता है, Zygote बन जाता है। अब Zygote बनने के बाद ये मूव करता है यूट्रस की तरफ। कहाँ मूव करेगा? यूट्रस की तरफ मूव करेगा। और जब ये यूट्रस की तरफ मूव करेगा तो सबसे पहले क्या बनाएगा, Zygote बनाएगा। क्या बना दिया इन्होंने, Zygote बना दिया। Zygote फॉर्म हो गया आफ्टर Fertilization. और यहीं से अब इसके अंदर Division स्टार्ट होगा। Division कौन सा, that is Cleavage Division. अब Cleavage Division क्या होता है, it's a simple mitosis division. अब Zygote बन चुका है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो थे वो मेंटेन हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर ये भी गैमेट, ये भी गैमेट, ये भी एन लेकर आया, ये भी एन लेकर आया, ये भी 23 क्रोमोसोम, ये भी 23, अब मिलकर कितने हो गए, 46। अब ये डिपेंड करता है कि जो स्पर्म था वो एक्स लेकर आया या वाई। अगर जो एक्स लेकर के आएगा तो जो, अ, फीटस प्रोड्यूस होने वाला, जो बेबी प्रोड्यूस होने वाला है वो फीमेल होगा, अगर जो एक्स है तो। अगर जो ये वाई लेकर आया स्पर्म, अगर जो वाई कैरी करके आता है तो बेबी क्या होगा, अ, बॉय होगा या मेल होगा, ठीक है। अब ये आगे बढ़ना स्टार्ट करता है, Cleavage Division होगा। Cleavage Division होने पे 2 सेल बनाता है। कितने सेल बनाएगा, 2 सेल, ठीक है। 2 सेल के बाद ये और Division करेगा तो 4 सेल बनेंगे। 4 सेल के बाद और Division करेगा तो 8 सेल, और फिर और Division करेगा तो 16 सेल बन जाएंगे। कितने सेल, 16 सेल। यानी कि Zygote था, मुझे ज़रूरत है थोड़े स्पेस की, तो इसको नोट कर लिया होगा सभी ने, मैं रफ कर देता हूँ। तो हम बात कर रहे थे कि Zygote बना, ठीक है, Zygote. अब Zygote में Cleavage Division स्टार्ट हुई तो सबसे पहले 2 सेल बने, 2 cell, then 4 cell, then 8 cell, then 16 cell, ठीक है। डायग्राम थोड़ा रफली बनाया है, आप ध्यान रखें। तो इस तरीके से डेवलपमेंट होना स्टार्ट होता है। ये जो 2 सेल बने, अब Zygote के बाद 2 सेल बने, 4 सेल बने, हम ऐसे बोल सकते हैं। तो ये जो सेल्स बन रहे हैं, 2 सेल, 4 सेल, 8 सेल, ये सारे के सारे कहलाते हैं Blastomere. क्या कहलाते हैं, Blastomere.
मियर, यानी कि जो सेल्स बन रहे हैं इन सेल्स को हम क्या बोलते हैं? Cells are known as blastomere. लेकिन ये जो एट टू सिक्सटीन सेल वाली कंडीशन होती है इसको हम स्पेशल नाम देते हैं Morula. क्या नाम देते हैं? Morula. ये Morula किसको बोला गया? Zygote में जब Cleavage Division हुआ तो जब एट से सिक्सटीन सेल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Morula कहते हैं। और ये Morula बनने में आफ्टर Fertilization तीन दिन लग जाते हैं, तो हम बोल सकते हैं थर्ड डे में, कौन से दिन में? अराउंड थर्ड डे में क्या फॉर्म होता है? Morula फॉर्म हो जाता है। ठीक है, अब इसके बाद क्या होता है? इसके बाद Morula के बाद और ज़्यादा डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, बहुत सारे सेल्स बन जाते हैं। रियल में अगर जो हम बात करें तो कितने सारे, बहुत सारे सेल्स बन जाते हैं। मैं दूसरे कलर से बना देता हूँ इन सेल्स को। बहुत सारे सेल्स, क्योंकि इसके बाद ब्लास्टुला गैस्टुला कंडीशन भी आती है, वो मेंशन नहीं है। तो काफ़ी सारे सेल्स यहाँ पर फॉर्म हो जाते हैं और ये जो सेल्स हैं वो अपने आप को Division ऑफ लेबर होता है तो दो टाइप के सेल बना देते हैं। ये कितने टाइप के सेल बना देते हैं? दो टाइप के सेल्स यहाँ पर फॉर्म होते हैं। ओके, इन्होंने क्या किया है, अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लिया है, यानी कि Division ऑफ लेयर में बांट लिया है। क्यों? क्योंकि अब ये कहते हैं कि भैया अभी तक तो हम सिर्फ सेल्स थे, अब बहुत ज़्यादा सेल्स हो चुके हैं, हम बड़े हो चुके हैं, तो अब हमें अपने काम बांट लेने चाहिए। तो इसलिए क्या बन जाते हैं, यहाँ पे दो टाइप के सेल्स बन जाते हैं। एक वो सेल जो अंदर की तरफ प्रेजेंट है और एक वो जो पेरीफेरी पर है, बाहर की ओर है। कहाँ है? बाहर की ओर। तो इनमें और ज़्यादा जब Division होता है तो ये कुछ इस तरीके की एक स्ट्रक्चर को फॉर्म करते हैं और ये स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एग्ज़ाम में पूछी जाती है, एज it is ऐसी ही आएगी, तो इसको ध्यान रखें। ठीक है, बिल्कुल सेम ऐसी ही स्ट्रक्चर बनी हुई आएगी आपके पेपर में और इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, तो ध्यान दें इधर सभी।
ठीक है, तो जो बाहर की लेयर थी उसने अपने आप को क्या कर लिया, और ज़्यादा ऑर्गेनाइज कर लिया। और जब और ज़्यादा ऑर्गेनाइज कर लिया तो इस लेयर का नाम क्या होता है, इस लेयर का नाम होता है ट्रोफोब्लास्ट। क्या नाम होता है इसका? ट्रोफोब्लास्ट। ऑर्गेनाइज कर लिया। और अंदर के जो सेल्स थे उनमें Division स्टार्ट हुआ, वो भी अपने आप को अरेंज कर लेते हैं कुछ इस फॉर्म में। रियल में जब Division स्टार्ट हुआ, जब दो में, आ, बने ये बाहर के सेल और अंदर के सेल, तो उन्होंने अपने काम को बांट लिया। इन्होंने कहा यार हम Zygote से स्टार्ट हुए थे और हमें एक पूरी कंप्लीट बॉडी बनानी है। कंप्लीट बॉडी, क्योंकि जो एक ह्यूमन बीइंग है, कंप्लीट बॉडी है, वो सबसे पहले कभी ना कभी Zygote रहा होगा, एक सिंगल सेल जिसमें Diploid क्रोमोसोम था, उसी में Division स्टार्ट होते हैं। अब देखो वो Division हम क्या क्या बनाता है, ये Zygote क्या क्या, हमारे हाथ, पैर, सर, ठीक है, थोरैक्स, लेग्स, ये सारी चीज़ें बनाता है। तो इनके काम जो है ना बढ़ जाते हैं। तो जो बाहर वाला है वो कहता है ठीक है भैया मैं एक काम करूँगा, मैं एक ऐसी लेयर बनाता हूँ जो यूट्रस में चिपक जाए, यानी कि, अ, अटैच हो जाए। तो उसने कहा ठीक है। और ये जो अंदर वाले सेल थे इनको हम बोलते हैं इनर सेल मास। क्या बोलते हैं? Inner cell mass, I C M. इसको क्या बोला गया? ट्रोफोब्लास्ट बोला गया। ठीक है, ये तो Implantation का काम करेंगे, यूट्रस में चिपकने का काम करेंगे, लेकिन जो इनर सेल मास है, inner cell mass embryonic development करता है। ये एम्ब्रियो को बनाएगा। किसको बनाएगा ये? ये एम्ब्रियो को बनाएगा, एम्ब्रियो को बनाएगा और एम्ब्रियोनिक लेयर्स डेवलप करेगा। और एम्ब्रियोनिक लेयर तीन होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म एंड मीजोडर्म। वो इनर सेल मास ही बनाता है। अब यहाँ पर ये जो कैविटी दिखाई दे रही है, इस कैविटी को हम बोलते हैं ब्लास्टोसील। क्या बोलते हैं इस कैविटी को? ब्लास्टोसील। और ये पूरा स्ट्रक्चर कहलाता है Blastocyst. Blastocyst एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि ये जो स्ट्रक्चर है ये किसका है, इसका नाम बताइए, तो आंसर है Blastocyst. इसकी बाहर वाली लेयर का नाम क्या होता है? Trophoblast. A B C D करके भी लिखा होता है, ए बी सी एस ए। इसका नाम ब्लास्टोसील और ये क्या है? Inner cell mass. Trophoblast का फंक्शन क्या होता है? Implantation में हेल्प करेगा, यूट्रस से चिपकने में हेल्प करेगा। इनर सेल मास क्या बनाएगा? एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट करता है, एम्ब्रियो को फॉर्म करेगा। तो जब ये स्टेज बनती है तो ये यहाँ यूट्रस के पास आ चुका होता है।
ठीक है, कुछ इस तरीके से ये आ गया है। अब ये जब इम्प्लांट होगा तो कितने डेज हो जाते हैं? अराउंड पाँच से सात दिन के अंदर वो यहाँ पर आ जाता है। और अब क्या होगा, ये अटैच होगा। क्या होगा? अटैच। कैसे अटैच होगा? जो ये यूट्रस की जो अंदर की लेयर है एंडोमेट्रियम, ये थिक हुई थी। ये क्या हुई थी? थिक। अगर जो आपको याद हो तो प्रीवियस क्लास याद करो, एंडोमेट्रियल वॉल अपने आप को प्रिपेयर करती है क्योंकि उसे पता होता है कि Fertilization हुआ तो Implantation होगा, तो जो Zygote है वो चिपक सके, इसलिए वो थिक हो जाती है। अब यहाँ पर बहुत तेज़ी से रैपिडली क्या होते हैं, सेल Division स्टार्ट होता है इस एंडोमेट्रियम में, और जैसे ही सेल बहुत जल्दी से डिवाइड करते हैं तो ये क्या होता है, ये सेल इसको अपने अंदर यानी कि खींच लेते हैं, इसको चारों तरफ से घेर लेते हैं। चारों तरफ से क्या होता है, सेल्स इसको घेर लेते हैं और ये स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके से इसको पकड़ लेते हैं। ठीक है, अब जैसे ही ये इसके अंदर पकड़ा जा चुका है, इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं Implantation. क्या बोलते हैं? Implantation. The attachment of blastocyst into the uterus is known as implantation. और ये Implantation पाँच से सात दिन के अंदर हो जाता है आफ्टर Fertilization. जैसे ही Implantation होता है तभी हम बोलते हैं यानी कि अब प्रेगनेंसी स्टार्ट हो चुकी है। क्या स्टार्ट हो गई है? प्रेगनेंसी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, तो ये बातें I hope के सारी क्लियर होंगी वन बाय वन किस तरीके से ये फॉर्म होता है। एट टू से एट टू सिक्सटीन सेल्ड को हम Morula कहते हैं। Morula के बाद कौन सा डेवलपमेंट होता है? Blastocyst बनता है। और Blastocyst जो है वो अटैच होता है यूट्रस से, जिसको हम क्या बोलते हैं? Implantation कहते हैं। और जब Implantation होता है तभी हम बोलेंगे कि प्रेगनेंसी स्टार्ट हो जाती है। तो ये जो आज हमने पढ़ा ये क्या था? Fertilization एंड Implantation. तो ठीक है, आज हम इतनी ही बात करते हैं, इसके आगे का हम नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे। तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching my channel.